Hello everyone, my name is Rohit Jain, I am 21 years old, I am a banking aspirant, recently IBPS has announced the result of IBPS PO, SO and clerk and I got selected as clerk in Bank of India तो आज इस वीडियो में मैं डिसकस करना चाहूँगा आपके साथ कि क्या-क्या मेरी स्ट्रेटेजी स्री, मैंने कैसे प्रिप्यार कर रहा हूँ, तो सबसे पहले हम शुरुवात करते हैं मेरे ग्रेजुएशन से, मेरा ग्रेजुएशन जो कम्टेट हुआ, वो हुआ 2019, एप मेरे पैरेंट्स का, मेरे सिस्टर ख्याती का, मेरे एकोर सिस्टर परिनिता जो कि SBI में वर्क करती है और मेरे जीजु भरत का, इसके अलावा में थैंक्फुलू कॉटिल एकडमी की टीम का, आशी पाटी सरका जो कि हमारे रीजनिंग गुरु थे, गौरव पाठक सरका और और साथी साथ महेंद्र पवार सरका, इसके बाद मैं आपसे डिसकस करना चाहूँगा कि मेरी क्या स्ट्रेटेजी रही, मुझे क्या डिफिकल्टी सही, कौन सी मेरे एक्जाम दी, तो सबसे पहले हम बात करते हैं मैंने कौन कौन सी एक्जाम दी, मैंने सबसे फर्स्ट जो एक्जाम दी थी, वो थी SBI clerk, जिसमें मेरा pre नहीं clear हुआ था, उसके next मैंने जो एक्जाम दी, वो थी RRBPO और RRB clerk, जिनमें मेरा pre clear नहीं हुआ, उसके next ही जो सबसे अच्छी एक्जाम आई वो थी IVPSPO, जिसमें मेरा pre clear हुआ, mains clear हुआ, और साथ ही साथ मैंने interview भी दिया, जिसमें कि जो मेरे marks थे, वो थे 40.40 और जो cutoff आया, वो 40.82 था, इसके अलाग, बस 0.42 marks से ही मेरे गया, और इसके next मैंने exam जो दी थी, वो थी LIC assistant, LIC assistant में में 3 और 4 marks से means clear नहीं कर पाया, और उसके next आपको पता ही कि IVPS clerk का भी curly result आया है, जिसमें मैं clear कर चुका हूँ, और जो मेरे marks से वो भी काफी अच्छे है, 10 marks उपर भी आये हैं, cutoff से, और बहुत ही अच्छा experience रहा, once again, अभी देखे, छोटी वीडियो है, तो मैं जादा तो नहीं आपसे बात कर पाऊंगा, लेकिन मैं जो आगे वीडियो बनाता हूँ, उसमें मैं आपको अपनी strategy दूँग मैंने अभी सारी बात बता दिये, once again, thank you, thank you, cocktail academy team and thank you everyone